स्वागत है आपका अफिशल कारियाले में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम step by step सीखेंगे कि हम कैसे excel में index और match का formula apply कर सकते हैं उसके साथ ही हम यहाँ पर एक drop down list बनाना भी सीखेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो काफी important होने वाली है तो इस वीडियो के end तक बने रहे हैं उमीद है कि आपको इस वीडियो से कुछ नया सिखने को मिलेगा अगर आप मेरे चैनल अनफिशल कारियल पर नए है तो मेरे चैनल को ऐसे informative वीडियो के सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक table design किया हुआ हुआ है जिसका मैंने header दिया हुआ है dynamic drop-down list तो इस table के अंदर मेरे पास पहले तो कुछ states के नयम है जो की row 2 में है तो बसकुछ states के नयम है और उनके नीचे के जो columns हैं उन columns में मैंने individual state में जो भी cities located है उनके कुछ नाम यहाँ पर मैंने mention किये हुए हैं दोस्तों अब इस data क के basis पर मैं यहाँ पर column I में एक list generate करना चाहता हूं जिसके basis पर अगर मैं यहाँ पर जो light blue में highlighted cell है अगर मैं यहाँ पर किसी भी state का नाम enter करूं तो मैं चाहता हूं कि हमारे table के इंदर जो भी हमने cities specify की है उन सभी cities का नाम यहाँ पर मुझे मिल जाए तो यह पूरा task हम करन the data validation लगा लगाने के लिए हम चैल पर क्लिक कर देंगा it起 और data पर आजाएंगे data पर यहाँ पर data validation के अलाओ के अंदर हम लिस्ट कर लेंगे सोर्स पर क्लिक करके हम सभी states के नाम को सिल्एक कर लेंगे one by one इस तरह से और इसकी बाद okay प्रेस कर देंगे तो हमारे पास यहाँ पर MP यहाँ पर कोई भी स्टेट सिलेक्ट करूं तो उसके अंदर जो भी सिटी इस लोकेटिट है वह यहाँ नीचे के सेल्स में लिस्ट हो जाएं तो इसके लिए हम इंडेक्स और मैस का फॉर्मलर लगाएंगे तो चली देखते हैं कैसे लगा सकते हैं तो मैं यहाँ पर रो नंबर एंटर करना है तो रो नंबर हमारा कुछ भी नहीं है इसलिए हम यहाँ पर जिरो डाल देंगे कॉमा लगाकर यहाँ पर मैस का फॉर्मला एंटर करेंगे मैस में हमें पहले लुक अप वैली देने होगी तो लुक अप वैली होगी हमारी स्टेट का नाम तो ह format रगा कर मैच टाइप में हमजयक्ट मैच के लिए ४िमांडब्र kokos kap लें अब इंडेक्स का ब्लक करने के लिए उर बर इंड़िए क्लोस करेंगे यहां पर जो भी हमारे शिट्टी के नाम है वह यहां पर लेस्ट हो चुके हैं कुछ इस तरह से है तो दोस्तों यहां पर पहला सहिल है वहाँ पर हमें State का भी नाम दिख रहा है तो इसली हुआ है क्योंकि मैंने अपने इस डेटा सेट को टेबल में convert किया हुआ है तो आप देख सकते हैं अगर मैं इसे तो आपको यहां पर स्टेट का नाम नहीं चाहिए तो आपको यह ध्यान रखना हुआ कि आपका जो डेटा सेट है आप उसे टेबल फॉर्म में ना करें उसे एक टैबिलर डेटा में ही रहने दें तो मैं अभी के लिए से ऐसे रहने दूंगा अब्जेक करते हैं कि हमारा जो सिंपल से स्टेप्स जिसे आप फॉलो करके एक्सेल में इंडेक्स और मैस का फॉर्मूला अपलाए कर सकते हैं तो उमीदे कि आपको इस वीडियो से कुछ नया सिखने को मिला होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल और अफिशल का रहे हैं और को ऐसे वीडियो के सब्सक्राइब करें आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू